स्टूडेंट स्टार्ट करें DOE Maths का practice paper class tenth session 22-23। तो ये mid term exam के लिए आपके लिए बहुत यूज़फुल है। तो इसकी हमने प्रीवियस पार्ट्स जो है वो कर लिए हैं, तो वो आप चेक कर सकते हैं चैनल में। एंड वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब आगे करने जा रहे हैं हम पार्ट बी। तो इसका देखिए 21 क्वेश्चन है, आपको फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं। तो फर्स्ट है a dash polynomial has only one zero. तो ऐसा पॉलिनोमियल जिसका एक ही ज़ीरो हो तो उसे हम कहते हैं लीनियर पॉलिनोमियल। ठीक है, अगर टू ज़ीरो आएगा तो आप बोलेंगे क्वाड्रेटिक, और थ्री ज़ीरो आएगा तो होगा क्यूबिक। तो ये याद रखना। तो वन ज़ीरो है तो लीनियर लिखना है यहाँ पे। ठीक है, तो इसका आंसर होगा लीनियर पॉलिनोमियल। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें fill in the blanks in triangle A B C and triangle D E F. अगर ए बी का रेशो डी ई के साथ इक्वल है बी सी का एफ डी के साथ, तो ट्राइंगल सिमिलर है, अगर क्या हो सकता है। तो देखिए आपको दो ही रेशो इक्वल दिए, तो यानी कि कोई ना कोई एंगल इक्वल होना चाहिए। तो पहले आप इसे ना ड्रॉ कर लो, ताकि आपको एक बार जो ट्राइंगल सिमिलर है उसके मतलब कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट पता चल जाए। ठीक है, तो ए बी सी और डी ई एफ पहले आप ड्रॉ कर लेना, ए बी सी और डी ई एफ। ठीक है, अब आपको कौन कौन से रेशो इक्वल दिए हुए हैं, ए बी का डी ई के साथ और बी सी का एफ डी के साथ। तो ए बी का देखिए डी ई के साथ है तो मैंने सिंगल कट लगा दिया, बी सी का ई एफ के साथ नहीं है, डी एफ के साथ है, तो बी सी का डी एफ के साथ है तो इसमें डबल कट लगा दिया। ठीक है, अब देखिए सिंगल कट से डबल कट के बीच का जो एंगल होता है, इसमें देखिए यहाँ पे बी आ रहा है और यहाँ पे सिंगल से डबल कट ये है ना, तो इस पर कौन सा एंगल आ रहा है बीच में, डी। तो जब भी दो साइड के रेशियो इक्वल हो तो बीच का, उनके बीच का जो एंगल होता है वो इक्वल हो जाता है। ठीक है, तो एंगल बी डी के इक्वल हो जाएगा। तो इसे हम कहेंगे एस से एस सिमिलैरिटी, दो साइड्स का रेशो और एक उनके बीच का एंगल। तो बीच का एंगल कैसे पता करेंगे, जब आप ये जिसका रेशो जिसके साथ है, इसका रेशो इसके साथ है तो इसमें सिंगल कट, इसका रेशो इस वाले के साथ नहीं है इसके साथ है तो इसमें डबल कट दोनों में। अब आपको दिख रहा है ये वन से डबल कट के बीच में जो एंगल आया है, ऐसे इसके वन से डबल कट के बीच में जो एंगल आया है वो इक्वल होंगे। ठीक है, और अगर ट्रायंगल सिमिलर पूछ लेते तो कौन सा ट्रायंगल कैसे लिखते, ए बी सी। मैंने इसको सिंगल कट से डबल कट में घुमाया ना, तो इसको भी सिंगल कट से डबल कट में घुमाइए, ई डी एफ, तो ये सिमिलर हो जाएगा। ठीक, समझ आ गया। तो इस तरीके से अगर हम बिल्कुल प्रॉपर रेशो के हिसाब से कट लगाएंगे तो हम ट्रायंगल के नेम भी सही सही लिख पाएंगे सिमिलर ट्रायंगल्स के, और उनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल यानी बी का डी के साथ। और बी और डी ही क्यों इक्वल है, क्योंकि जो दो रेशो इक्वल होते हैं ना उनके बीच का हमेशा एंगल इक्वल होता है। ठीक है, तो ऐसे सिमिलैरिटी है ये, याद रखना।
नेक्स्ट देखेंगे the value of a for which three a lies on this equation. तो जब भी आपको पॉइंट दिया होता है, ये एक्स होता है, ये वाई होता है, ठीक है। अगर ये इस इक्वेशन में लाई कर रहा है तो इस इक्वेशन में एक्स और वाई के प्लेस में आप ये पॉइंट रख देंगे। तो देखिए ये तो सिंपल ही है, नाइन्थ में भी होता है क्वेश्चन। तो टू एक्स के प्लेस में थ्री रखा, वाई के प्लेस में ए रखा। अब इसे ए के लिए सॉल्व कर लीजिए इक्वेशन को, two three six minus three a equal to five. पहले ये ए वाला यही रहेगा, ये नंबर नंबर के पास, ये प्लस है तो माइनस, फिर माइनस वन बचेगा। अब ये माइनस थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में तो यहाँ डिवाइड में चला जाएगा, दो माइनस है तो कैंसिल, वन बाई थ्री, तो एक आंसर होगा वन बाई थ्री। तो, तो सिंपल ही क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, the dash is the difference of upper limit and lower limit. देखिए difference of upper limit and lower limit यानी अपर लिमिट में से लोअर लिमिट। आपको पता है ना क्लास इंटरवल में जैसे मान लीजिए टेन से ट्वेंटी है तो ये अपर, ये लोअर लिमिट होती है और ये अपर लिमिट होती है। तो अगर इनका डिफरेंस बोल रहे हैं तो उसे हम कहते हैं, अगर डिफरेंस बोल रहे हैं ना यू और एल का, तो उसे हम क्लास साइज कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लास साइज। हाँ, अगर इनका एवरेज बोलते हैं दोनों लिमिट्स का एवरेज यानी lower upper divide by two, तो उसको हम एक्स यानी कि क्लास मार्क बोलते हैं। ये याद रखेंगे, मिड पॉइंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर क्लास मार्क निकालना है तो लोअर अपर को ऐड करके टू से डिवाइड करते हैं, बट अगर क्लास साइज निकालना है तो इनका डिफरेंस निकालना होता है, ठीक है। तो ये दोनों बात आप याद रखेंगे। तो आपको जस्ट आपको डिफरेंस बोला था ना upper limit and lower limit का, तो उसको हम क्लास साइज कहते हैं या विड्थ भी कह सकते हैं या हाइट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो हमने लिखा क्लास साइज, विड्थ भी कह सकते हो, हाइट भी कह सकते हो, जो गैप होता है इंटरवल्स लोअर और अपर का, ठीक है, उसको हम हाइट एच से भी शो कर सकते हैं, क्लास साइज भी बोल सकते हैं, विड्थ भी बोल सकते हैं। बट अगर एवरेज बोलते हैं इनका तो लोअर और अपर का एवरेज मतलब L plus U by two average हो गया ना इनका, तो उसको हम क्लास मार्क बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ट्रू फॉल्स है। If the side of two triangle are in the same ratio then these triangles are similar. अगर सिर्फ साइड ही सेम रेशियो पे है, है ना, साइड्स मतलब जैसे ये ट्रायंगल है, है ना, अगर ये सिमिलर है तो इसका ये इस साइड का इसके साथ रेशियो, इस साइड का इसके साथ रेशियो, इस साइड का इससे इसके साथ रेशियो अगर इक्वल है, A B by D E, B C by E F, A C by D F equal ratio है, तो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं। यस, ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, ठीक है। तो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, कौन सी सिमिलैरिटी होती है? तीनों साइड का रेशियो इक्वल है ना, तो साइड साइड सिमिलैरिटी होती है। अगर दो साइड और एक एंगल इक्वल होते जैसे इसमें था, तो ये वाली सिमिलैरिटी होती। तो सिमिलैरिटी के क्राइटेरिया होते हैं, या तो तीनों साइड्स का रेशियो इक्वल होता है, या दो साइड का रेशियो एक एंगल इक्वल होता है, या दो एंगल इक्वल है तो ऑब्वियसली तीसरा भी इक्वल होगा, तीनों एंगल इक्वल होते हैं, तो वो तीन क्राइटेरिया होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, One zero of the polynomial, ये पॉलिनोमियल है, क्वाड्रेटिक है ना, एक्स स्क्वायर है, पावर टू है ना मैक्सिमम, इसकी डिग्री टू है, जितनी मैक्सिमम पावर होती है वही डिग्री होती है, तो डिग्री कितनी है इसकी टू, तो डिग्री टू मतलब ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, ठीक है, समझ आ गया। अभी मैंने बताया था ना आपको, जब जीरो वन होता है तो लीनियर पॉलिनोमियल होता है, अगर टू जीरो है यानी एक्स स्क्वायर का मतलब इसके जीरो भी टू है और इसकी डिग्री भी टू है, तो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो इसका एक जीरो दिया हुआ है, यानी क्वाड्रेटिक है तो इसके दो जीरो होने चाहिए थे, इसका आपको एक जीरो दिया है माइनस फोर, जीरो का मतलब एक्स की वैल्यू होता है, ठीक है, तो एक्स की ये वैल्यू दी हुई है, तो आप इस एक्स की ये वैल्यू को इस पूरे पॉलिनोमियल में पुट कर देंगे एक्स की जगह, तो ये अगर ज़ीरो आ गया पूरा पॉलिनोमियल तो यस ये इसका ज़ीरो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो माइनस फोर को आप इसमें पुट करेंगे x square minus x plus twenty में एक्स के प्लेस में, तो देखिए एक्स के प्लेस में जब आप पुट करेंगे तो ये माइनस फोर स्क्वायर है ना, एक्स पे स्क्वायर है तो माइनस फोर पे स्क्वायर आ जाएगा, फिर माइनस एक्स है तो माइनस एक ऑलरेडी है और ये माइनस फोर है प्लस ट्वेंटी। अब ये देखिए सॉल्व कीजिए, फोर का स्क्वायर प्लस का सिक्सटीन आ जाएगा क्योंकि दो माइनस पावर टू है तो प्लस हो जाता है। और देखिए यहाँ माइनस फोर था और यहाँ भी माइनस था ना, इसमें भी माइनस था और एक्स पे भी माइनस अलग से है, तो दो माइनस माइनस मल्टीप्लाई में प्लस हो जाएंगे। अब इनको सबको देखिए सारे प्लस प्लस आ गए तो सारे प्लस करूँगी तो फोर्टी आ जाएगा, जबकि क्या आना चाहिए था, जीरो आना चाहिए था। अगर ये इसका जीरो होता तो ये पूरा किसके बराबर आना चाहिए था, जीरो, तो ये फोर्टी आया तो जीरो नहीं आया, तो ये यानी कि इसका जीरो नहीं है, फॉल्स है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू अगर हमने इसमें रखी और अगर ये ज़ीरो नहीं आया तो ये नहीं होगा इसका ज़ीरो, जो भी एक्स की वैल्यू दी हुई थी, और अगर ये पूरा ज़ीरो आ जाता तो ये ऐसे ही ज़ीरो होता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, all decimal number are rational number. क्या सारे डेसिमल नंबर रेशनल होते हैं? तो रेशनल नंबर देखो सारे डेसिमल नंबर नहीं होते। अगर हम ऐसे डेसिमल्स की बात करें, जब ये देखिए नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं जो कभी ख़त्म ना हो, बट ये देखिए नॉन रिपीटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग में ये नॉन रिपीटिंग है। जब नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होंगे, ठीक है, नॉन रिपीटिंग भी बोल सकते हो, रिकरिंग भी बोल सकते हो, यानी कि जो कभी ख़त्म तो नहीं होंगे लेकिन सेम रिपीटेड भी नहीं होंगे। देखिए three one, three double one, three triple one, तो इस टाइप के नंबर जो नॉन रिपीटिंग होते हैं। एक होते हैं रिपीटिंग, जैसे जीरो पॉइंट थ्री वन है फिर थ्री वन बार बार आ रहा है, तो यानी कि ये तो नॉन टर्मिनेटिंग तो होते हैं बट रिकरिंग होते हैं, ये बार बार रिपीट होते हैं, तो ये तो हम कह सकते हैं कि रेशनल है। बट जो ऐसे होते हैं जो नॉन टर्मिनेटिंग के साथ नॉन रिपीटिंग हो या नॉन रिकरिंग हो, जैसे ये रिपीट एंड तो नहीं हो रहा इसका कभी भी, तो इसलिए नॉन टर्मिनेटिंग है, बट ये सेम रिपीट नहीं कर रहा, तो ऐसे नंबर को हम इरेशनल नंबर कहते हैं। तो ऐसे डेसिमल एक्सपेंशन इरेशनल होते हैं, ठीक है। तो यानी कि इन्होंने बोला था सारे डेसिमल एक्सपेंशन रेशनल होते हैं, नहीं, ऐसे वाले जो डेसिमल एक्सपेंशन होते हैं वो इरेशनल होते हैं, तो ये फॉल्स है, ठीक है। सारे डेसिमल नंबर रेशनल नहीं होते, कुछ डेसिमल नंबर जो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग होंगे वो इरेशनल होते हैं। जैसे पाई, पाई एक इरेशनल है, वो उसका जब आप ट्वेंटी टू बाई सेवन को डिवाइड करेंगे ना ट्वेंटी टू को सेवन से, तो वो डेसिमल एक्सपेंशन कभी ख़त्म ही नहीं होगा और सेम रिपीटेड भी नहीं होगा। तो पाई कैसा होगा, इरेशनल नंबर होगा। नेक्स्ट देखेंगे the graphical representation of a consistent pair of linear equation. अगर लीनियर इक्वेशन का कंसिस्टेंट सोल्यूशन आ रहा है तो कंसिस्टेंट कब कब आता है, जब लाइन या तो इंटरसेक्ट करेगी, यानी जब एक सोल्यूशन होगा या यूनिक होगा, या फिर कोइंसिडेंट यानी कि जब मैनी सोल्यूशन होंगे। तो मैनी सोल्यूशन में भी और एक सोल्यूशन में भी कैसा होता है, कंसिस्टेंट होता है, ठीक है। तो यस ये ट्रू है। अगर इनकंसिस्टेंट बोलते तो वो सिर्फ पैरेलल लाइंस में होता है, ठीक है, यानी कि जहाँ नो सोल्यूशन होता है। तो कंसिस्टेंट में इंटरसेक्टिंग भी हो सकती है, यस, और कोइंसिडेंट भी हो सकती है। Intersecting means one solution and coincident मतलब मैनी सोल्यूशन। तो या तो वन सोल्यूशन हो या मैनी सोल्यूशन हो तो कंसिस्टेंट करेंगे, तो ये ट्रू है। नेक्स्ट देखेंगे, uh, find the ratio in which the line this divide the line segment joining the point this and this. तो देखिए रेशियो निकालना है और आपको एक लाइन बोल दी, ठीक है। ये लाइन किससे बनी है, इन दो पॉइंट से बनी है, वन थ्री टू सेवन से। तो जब भी रेशियो की बात करें तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आपको सेक्शन फॉर्मूला लगाना पड़ता है, ये तो सबको पता है, है ना। तो पहले से हम, ए, बना लेते हैं लाइन को। ये लाइन है मान लीजिए ए बी, इसकी कोऑर्डिनेट सी है। देखिए एंड लगा है ना, तो ये एंड पॉइंट्स है वन थ्री और टू सेवन, ये, ये यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा। जिन दो पॉइंट्स के बीच में एंड लगाओ, एक यहाँ आएगा एक यहाँ आएगा। अब आपको बोला है कि एक पॉइंट है वो किसी ना किसी इस लाइन को किसी रेशो में डिवाइड कर रहा है, ratio M one M two होता है। तो अगर वो पॉइंट कहीं लाइन के अंदर है, मान लीजिए ये है, इसके कोऑर्डिनेट हमने एक्स वाई लिए, तो अगर रेशो आपको निकालना है तो रेशो को क्या मान लेंगे, के रेशो वन है। फिर सेक्शन फॉर्मूला सबको पता है, जब भी रेशो निकालना हो या रेशो दिया होता है तो सेक्शन फॉर्मूला लगाते हैं। ये जो एक्स पॉइंट है अंदर वाला, ये पॉइंट है जो लाइन को डिवाइड कर रहा था दो पार्ट में ना, इस रेशो में। तो ये पॉइंट का एक्स पॉइंट कैसे निकलता है, एम वन को तो एक्स टू से और एम टू को एक्स वन से, पहले मल्टीप्लाई करो फिर प्लस करो, फिर एम वन और एम टू को नीचे ले लो। सेम ऐसी वाई वाला निकलेगा, M one Y two M two Y one को ऐड करो, फिर एम वन एम टू। तो देखिए एम वन हमारा क्या है, के, के को किससे मल्टीप्लाई करना है, एक्स टू से, यानी कि टू के हो जाएगा। और फिर एम टू को किससे करना है, एक्स वन से, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा two K plus one upon K plus one. Same ऐसी वाई में भी आपको क्या करना है, एम वन यानी के को वाई टू से और वन को वाई वन से, इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा seven K plus three by K plus one. अब आपको ये देखिए ना तो एक्स पता है ना वाई पता है, कई बार तो ये बोल देते हैं एक्स एक्सिस, अगर ये पॉइंट बोलते हैं एक्स एक्सिस तो यहाँ पे वाई जीरो होता था, ठीक है, अगर ये एक्स एक्सिस बोलते तो यहाँ पे वाई में हम यहाँ जीरो रख देते तो के की वैल्यू निकल जाती। ठीक है, अगर वाई एक्सिस बोल देते तो एक्स जीरो होता और वाई एज इट इज़ रखते, तो यहाँ पे एक्स की जगह जीरो यहाँ पे रखते तो यहाँ से के की वैल्यू निकल जाती। बट इस क्वेश्चन में ना तो एक्स एक्सिस है ना वाई एक्सिस है, तो आपको तो दोनों ही पॉइंट नहीं मालूम ना, लेकिन आपको रेशो निकालने के लिए एक हिंट दे दी कि ये लाइन की इक्वेशन दे दी। ठीक है, तो ये लाइन की इक्वेशन जब भी देंगे ना तो आपने जो एक्स और वाई निकाला ना के की फॉर्म में, ये के की फॉर्म में जो एक्स वाई निकाला है उसको इस लाइन की इक्वेशन में पुट कर देंगे। ठीक है, तो रेशो वाले जब भी क्वेश्चन आपको निकालने को आएंगे रेशो, तो या तो आपको एक्स पॉइंट एक्स एक्सिस बोलेंगे, एक्स एक्सिस तो एक्स ज़ीरो ले लेना तो वाई ज़ीरो यानी कि यहाँ रख देना तो के निकल जाएगा। अगर वाई एक्सिस बोले तो जीरो वाई रख देना तो एक्स की जगह जीरो रख के के निकल जाएगा। बट अगर कुछ भी ना दिया हो, ना एक्स एक्सिस ना वाई एक्सिस, दोनों ही पॉइंट मिसिंग हो और रेशो भी मिसिंग हो, तो आपको लाइन की इक्वेशन दे दी जाएंगी। अब ये एक्स और वाई दिख रहा है ना इस लाइन में, तो एक्स और वाई की जगह ये जो वैल्यू आपने निकाली है एक्स और वाई की, ये इस पूरी इक्वेशन में पुट कर देंगे। ठीक है, तो कैसे करेंगे, तो देखिए ये लाइन की इक्वेशन आपको दी हुई है three x plus y minus nine. X के प्लेस में आपने ये निकाला था, वाई के प्लेस में ये निकाला था, बाकी ये थ्री और ये नाइन एज इट इज़ लिख देंगे। अब ये थ्री इससे पूरे से मल्टीप्लाई हुआ, अंदर इससे भी और इससे भी, फिर ऐसे ये तो अब बाहर कुछ नहीं था ना वाई के, तो वन था, तो वन से ये पूरा होगा तो एज इट इज़ आ जाएगा। फिर देखिए ये एलसीएम लिया ना के प्लस वन दोनों के नीचे और इसके नीचे तो वन है, तो एलसीएम तो तीनों में से के प्लस वन आ जाएगा, है ना, बट वो यहाँ क्रॉस करोगे तो जीरो बन जाएगा, क्योंकि जीरो के प्लस वन से होगा तो जीरो हो जाएगा। बट यहाँ पे के प्लस वन है तो ये एज इट इज़ आ गया, यहाँ भी के प्लस वन है तो ये एज इट इज़ आ गया, बट यहाँ तो वन था ना, तो जो भी एलसीएम आता है उसको हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं ना के प्लस वन से, के प्लस वन एलसीएम आया तो के प्लस वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे इसको किया के प्लस वन से तो ये कट गया था, इसको किया होगा के प्लस वन से तो ये भी कट गया होगा, तो इसलिए ऊपर वाले आए बस। अब यहाँ तो कुछ नहीं कटा, k plus one as it is है, तो ये नाइन उस के प्लस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एलसीएम तो सबको करना आता होगा। अब ये के प्लस वन जो एलसीएम में आया था वो यहाँ के डिवाइड इंटू हो गया तो वो जीरो बन जाएगा। अब देखिए के वाले मैं इसको पहले अंदर मल्टीप्लाई कर देना, बाहर माइनस तो अंदर के साइन चेंज, फिर के वाले जितने भी है वो अलग सॉल्व कर लीजिए, सिक्स सेवन थर्टीन के माइनस नाइन के फोर के, एंड नंबर वाले भी सॉल्व कर लीजिए, plus three plus three plus six minus nine कितना होता है माइनस थ्री, प्लस प्लस पहले प्लस कर लेना और फिर माइनस है तो माइनस प्लस माइनस कर लेना और फिर साइन ग्रेटर का तो प्लस सिक्स और माइनस नाइन, तो देखिए प्लस माइनस माइनस साइन बढ़ेगा तो ये माइनस थ्री आ जाएगा। फिर के की वैल्यू निकालनी है तो पहले माइनस थ्री को इधर ले जाइए प्लस थ्री, फिर ये फोर डिवाइड मल्टीप्लाई में तो डिवाइड में आ जाएगा, तो ये प्रोसेस तो सबको करना आता ही होगा। तो के आ गया थ्री बाई फोर, तो रेशो क्या आ जाएगा थ्री रेशो फोर। तो ध्यान रखेंगे जब भी आपको रेशो भी निकालना हो और आपको बीच का पॉइंट जो अंदर लाइन का पॉइंट होता है वो भी ना पता हो, ना एक्स एक्सिस पे ना वाई एक्सिस पे, तो आप कैसे करेंगे, पहले एक्स और वाई को के की फॉर्म में लाएंगे सेक्शन फॉर्मूले का यूज़ करके, और फिर इसमें रख देंगे और फिर उसे के के लिए क्या कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का रेशियो वाला क्वेश्चन करेंगे। तो ये समझ आ गया होगा सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये तो आपका नाइन्थ क्लास में भी था, the median of the given data with the observation in ascending order. तो देखिए मीडियन के लिए हमेशा डाटा जो होता है असेंडिंग ऑर्डर में लगा होना चाहिए और इन्होंने ऑलरेडी लगा के दे रखा है। तो जब भी आप मीडियन निकालेंगे तो पहले क्या करते हैं, असेंडिंग में लगाते हैं, है ना। तो असेंडिंग में लगा हुआ है, आपको मीडियन भी दी हुई है क्वेश्चन में 27.5, आपको एक्स फाइंड करना है। तो देखिए ये तो एक, अ, सिम, अ, इसमें तो क्लास इंटरवल नहीं है ना, तो मीडियन का कोई फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपको इनके ना नंबर काउंट कर लेने, क्योंकि मीडियन डिपेंड करती है नंबर पे। नंबर अगर इवन है तो अलग फॉर्मूला होगा, ऑड है तो अलग फॉर्मूला होगा। तो देखिए यहाँ पे कितने ऑब्जर्वेशन है, 1 2 3, ये पूरा एक ही माना जाएगा, कॉमा से ध्यान रखना, 1 2 3, ये एक ही ना माना जाएगा, 4, ये 5, ये 6 7 8 है। एन देखिए कितना है इसमें, 8 है, है ना, 8 मतलब इवन है। तो इवन के लिए आपको मीडियन का फॉर्मूला पता होगा। जब भी इवन होता है यानी कि ऑब्जर्वेशन 8 है, 10 है, तो आप क्या करेंगे, आप फॉर्मूला लगाएंगे N by two term, N by two term और फिर एन बाई टू में एक एक्स्ट्रा टर्म और डिवाइड बाई टू, ये होता है मीडियन का फॉर्मूला अगर इवन है। और अगर हाँ ऑड होता, ऑड मतलब यहाँ मान लीजिए 7 होते तो ऑड के लिए फॉर्मूला होता है N plus one by two term, ठीक है, N plus one by two, ये देखिए एन बाई टू अलग से प्लस वन है, इसमें N plus one by two होगा। तो यहाँ पे एन बाई टू यानी 8 का आधा करूँगी, एन एट आया ना तो 8 का हाफ कितना होगा, फोर्थ टर्म आ जाएगा। ऐसी फोर्थ में एक प्लस कर देना तो फिफ्थ टर्म आ जाएगा। फोर्थ टर्म और फिफ्थ टर्म, 4 और 5 को ऐड मत करना, फोर्थ टर्म यहाँ से देखना 1 2 3 4 ये है और फिफ्थ टर्म ये है, ठीक है, यहाँ पुट कर देंगे ये दोनों, ये टर्म्स है, ये ध्यान रखना, ये फोर्थ टर्म यहाँ से ढूंढ के रखनी पड़ेगी, यहाँ से ढूंढ के रखनी पड़ेगी। और फिर अब तो इसे आप सॉल्व करना ही जानते हो, मीडियन आपको क्वेश्चन में दे रखी है ऑलरेडी, तो ये फॉर्मूला याद रखना मीडियन का जब इवन टर्म्स होंगी, ठीक है। कई बार मीडियन निकालने को आएगी और कई बार ये आपको एक्स निकालने को आएगा। तो यहाँ पे एक्स के लिए कैसे सॉल्व करेंगे, पहले तो फ्रैक्शन में ना पूरा, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, तो ये 2 यहाँ के मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ डिवाइड हो रहा है, फिर x x two x and number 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 के साथ, एक्स एक्स के साथ प्लस हो जाएगा, नंबर नंबर के साथ, फिर एक्स निकालना है तो ये प्लस फाइव यहाँ के पहले माइनस कर देना और फिर ये एक्स के साथ जो 2 है वहाँ रख के डिवाइड कर देना, तो यानी कि ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव ठीक है? हाँ अगर ये मान लीजिए एट की जगह नाइन होता है ना, ऑड होता तो नाइन यहाँ रखती मैं तो nine plus one by two तो टेन बाई टू यानी कि कौन सी टर्म आती है आंसर में? फिफ्थ टर्म, फाइव आंसर नहीं होता, फिफ्थ टर्म आंसर होती। तो फिफ्थ टर्म आप यहाँ से ढूंढ के जो भी नंबर पे आती वो रख देते तो वो मीडियन होती, ठीक है? तो ऑड के लिए ये फॉर्मूला लगेगा, इवन के लिए ये लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In the figure R C Q B and A P perpendicular to A C A C एक लाइन है, इसमें देखिए ये तीन लाइनें हैं, एक तो ए पी, एक क्यू बी और एक सी आर या आर सी। ये सब तीनों ना एक ही लाइन पे परपेंडिकुलर है, इस लाइन पे ए सी लाइन पे ये तीनों लाइन परपेंडिकुलर है। अब ये तीनों लाइन परपेंडिकुलर है, है ना, यानी ये सारे एंगल नाइन्टी के हैं, तो अगर ये सारे एंगल नाइन्टी के हैं तो आपको दिख रहा है, अगर मैं इसको और इसको देखूँ तो ninety plus ninety one eighty, तो ये sum of को सम ऑफ इंटीरियर एंगल बन रहा है ना नाइन्टी प्लस नाइन्टी, तो ये लाइन इस लाइन के क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी, जेड वाई के, ये sorry A P line B Q के क्या हो जाएगी, पैरेलल। सेम ऐसी ये भी नाइन्टी और ये भी नाइन्टी, तो ये भी सम ऑफ इंटीरियर वन एट्टी बन रहा है, तो ये line B Q C R के पैरेलल हो जाएगी, यानी ये तीनों लाइन पैरेलल हो जाएगी। तो जब भी एक लाइन पे सारे परपेंडिकुलर डलते हैं तो ये तीनों लाइन क्या हो जाती है, पैरेलल हो जाती है। समझ आ गया? बट यहाँ पे ना एक आप शॉर्ट ट्रिक भी यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको बताती हूँ शॉर्ट ट्रिक और लॉन्ग ट्रिक भी बता देती हूँ, जिससे आपको क्वेश्चन भी समझ आ जाएगा। तो देखिए मैंने अभी आपको बताया कि ये लाइन पे तीनों परपेंडिकुलर है, तो ये लाइन इसके पैरेलल हो गई और ये लाइन इसके पैरेलल हो गई। अब देखिए अगर ये पैरेलल हो गई तो अगर मैं इस ट्राइंगल को देखूँ, इस वाले ट्राइंगल को, तो इस ट्राइंगल में देखिए अगर ये लाइन इसके पैरेलल है या फिर ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है ना, ये वाला एंगल इसके इक्वल है, तो इस ट्राइंगल में ये वाला एंगल नाइन्टी और ये भी नाइन्टी है, तो छोटे वाले ट्राइंगल में ये एंगल और बड़े वाले ट्राइंगल का ये एंगल दोनों सेम है। सेम ऐसी छोटे वाले में ए एंगल आ रहा है और बड़े वाले में भी ए एंगल आ रहा है, तो यानी ये छोटा ट्राइंगल बड़े ट्राइंगल का क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा ना, क्योंकि इसके इसका ये वाला एंगल इसके बराबर है बड़े वाले के, इसका ए एंगल इस छोटे में भी आ रहा है और बड़े में भी आ रहा है, जब दो एंगल आ रहे तो तीसरा भी आएगा ही, है ना। तो यानी कि ये ट्राइंगल इसके सिमिलर है, छोटा वाला ट्राइंगल। देखिए अगर मैं इसको बड़े ट्राइंगल को ए सी आर पे घुमा रही हूँ, यानी कि एंगल ए से होते हुए सी पे घुमा रही हूँ, तो इसको भी ए से बी पे घुमाऊंगी ना। इसका एंगल ए कॉमन था ना, एंगल ए कॉमन था, और ये वाला angle B A B cube जिसे हम कह सकते हैं बराबर है किसके, ए सी आर के। तो अब अगर मेरे को ट्राइंगल सिमिलर के प्रॉपर नाम लिखने हैं तो मैंने इसको इसके ए से इसके बी पे घुमाया ना, तो ऐसे बड़े को भी इसके ए से, क्योंकि ए इसमें भी आ रहा है ना बड़े वाले में, तो इसके ए से सी पे घुमाएंगे, तो ऐसे, ठीक है।
तो ये अगर ट्रायंगल छोटा वाला ए बी क्यू सिमिलर होगा बड़े वाले के ए सी आर के, तो इनके रेशियो क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे ना, ए सी बाई ए बी। अगर इसका ए सी लिया तो इसका ए बी हो जाएगा। ये तभी हो पाएगा जब आप ट्रायंगल के नाम तरीके से लिखेंगे, सिमिलर ट्रायंगल के नाम ऐसे नहीं लिख सकते कुछ भी मर्जी आए, आपको देखना पड़ेगा इसका ए, इसका ए छोटे वाले का भी और बड़े वाले का भी ए ले रहे हो, जैसे इसका बी ले रहे थे तो इसका सी ले रहे हो, तो इसको ए से बी पे घुमा के नाम लिखा है तो इसको ए से सी पे घुमा के नाम लिखेंगे, है ना। तो ये ए सी के अपॉन में ये आ जाएगा। और फिर अगर मैं इसका, इसका मैं सी आर लेना चाहती हूँ तो इसका क्या लेना पड़ेगा, बी क्यू। तो ये जब ट्रायंगल सिमिलर हो जाते हैं ना तो इनके रेशियो बराबर हो जाते हैं, ठीक है। तो हमने सी आर और बी क्यू क्यों लिया, क्योंकि हमें यही निकालना था ना। तो वैसे तो हम तीसरा भी ले सकते थे A R upon A Q, but हमें उसकी ज़रूरत नहीं है आर और ए क्यू की, हमें इसकी ज़रूरत है मेन। और इसकी क्यों है, क्योंकि ये वाली लाइन इस वाले ट्रायंगल में भी आएगी, है ना। तो हमने यहाँ से ए सी बाई ए बी निकाल लिया, ये एक्स है और ये वाई है, ये फर्स्ट इक्वेशन यहाँ पे छोड़ दी। सेम ऐसे ही जैसे मैंने ये छोटा ट्रायंगल इसके सिमिलर किया, सेम ऐसी इस ट्रायंगल में देखो ये लाइन इसके पैरेलल है, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है ना, और ये सी कॉमन है, तो ये छोटा वाला ट्रायंगल ऐसे सी से बी पे घुमा रही हूँ तो इसको सी से ए पे घुमाऊंगी, तो ये सी बी क्यू किसके सिमिलर हो जाएगा, सी ए पी के, है ना। तो अगर ये सिमिलर है तो इसका भी सी बी के साथ इसका सी ए का रेशो और बी क्यू के साथ इसका ए पी का रेशो, बी क्यू और ए पी ही लेना है क्योंकि ये वाई और जेड है, ये हमें निकालने हैं ना, तो ये वाई बाई जेड हो जाएगा। यहाँ तक सबको समझ आ गया। अब आपको दिख रहा है इसका भी नीचे ए सी है बट इसके तो ए सी ऊपर आ गया, तो आप इसको उल्टा कर देना इस साइड को, ताकि दोनों के ए सी कहाँ आ जाए, नीचे आ जाए। तो हम क्या करेंगे, इसको उल्टा कर देंगे, ए बी बाई ए सी, तो वो एक्स वाई वाई था तो ये वाई बाई एक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, सी बी आ रहा है ना इस साइड पे, ए सी के साथ सी बी आ रहा है, जबकि यहाँ पे ए सी के साथ क्या आ रहा है, ए बी आ रहा है। यहाँ पे सी बी आ रहा है इस वाले में, और यहाँ पे क्या आ रहा है, अगर इसे उल्टा किया तो ये ए बी आ रहा है। तो मुझे अगर बी सी ही चाहिए इस वाले में भी, तो मैंने पहले तो क्या किया, इसको रिवर्स किया है, A B by A C Y by X हो गया है ना। अब मुझे यहाँ पे ऊपर ना बी सी चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, माइनस वन से ऊपर यहाँ दोनों साइड क्या कर दूँगी, माइनस वन कर दूँगी। तो ये एल सी एम लोगे तो ए सी, ए, ए सी तो ऑलरेडी यहाँ है, तो A B as it is. अब यहाँ तो कुछ नहीं है ना, वन है, तो ये ए सी इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा क्रॉस, है ना, जब ये अलग अलग होते हैं एल सी एम में, ये अलग ये अलग, तो ये इससे मल्टीप्लाई होता है, ये इससे। अब देखिए पूरी ए बी में से पूरी A B minus A C का मतलब क्या है, A B minus A C का कि A B minus A C, या तो आप ए सी माइनस ए बी भी बोल सकते हो, A C minus A B, A C में से अगर मैं ए बी हटा दूँ तो बी सी बचता है ना, क्या बचता है बी सी, बट मैंने ए बी में से ए सी माइनस किया है, ए सी में से ए बी नहीं, तो वो बचेगा तो बी सी बट माइनस का साइन आ जाएगा, ठीक है। अब ये एलसीएम लिया, इसका भी एक्स आया और ये एक्स यहाँ चला गया और ये वन था तो one by as it is cross हो जाता है ना। अब ये देखिए इसका माइनस अगर हटाना तो यहाँ भेज दीजिए, तो ये माइनस वाला तो प्लस हो जाएगा और ये प्लस वाला माइनस हो जाएगा, क्लियर। अब B C by A C आ गया ये, और यहाँ से भी हमने B C by A C निकाला था, कितना था वाई बाई जेड, तो दोनों से ये दोनों बराबर हो जाएंगे, ये वाला ये वाला जो बी सी बाई ए सी आया वो नीचे वाले के इक्वल हो जाएगा, है ना, इस वाले के, तो ये इक्वल हो जाएंगे। अब देखिए इसे सॉल्व कर लीजिए, आपको एक्स वाई जेड में से ना दो वैल्यू तो पहले ही दी हुई है, तो यहाँ इसको मैंने समझाने में थोड़ा लेंदी हो गया ये, नहीं तो इसकी एक शॉर्ट ट्रिक है, अभी आप शॉर्ट ट्रिक भी देख लेना। अच्छा ये अभी बहुत सारे बीच के क्वेश्चन भी छूट गए। हम्म, अभी मैंने ट्वेंटी एट से पहले वाले क्वेश्चन छोड़ दिए, अभी आपको मैं वो भी समझा देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, आपको वाई एक्स और एट दिया और जेड सिक्स दिया, वाई आपको फाइंड करना है, तो आप इसमें ना वैल्यूज़ रख देना सारी, तो ये वैल्यू रखेंगे तो ये आंसर आ जाएगा आपका। यहाँ पे वैल्यू रख देना एक्स वाई, एक्स और जेड की दी हुई है आपको क्वेश्चन में एट और सिक्स, तो वाई के लिए सॉल्व कर लेना क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो वाई आ जाएगा आपको ट्वेंटी फोर बाई सेवन। अब इसकी बात करते हैं शॉर्ट ट्रिक की। शॉर्ट ट्रिक जब भी आपको दिखे ना एक लाइन पे तीन लाइन परपेंडिकुलर है तो ये शॉर्ट ट्रिक लग जाएगी, one by Y equal to one by X plus one by Z, यानी कि बीच वाला जो है उसका रेसिप्रोकल इन दोनों के रेसिप्रोकल के सम के क्या होता है, इक्वल होता है। तो ये शॉर्ट ट्रिक है इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो वन बाय वाई, वाई तो निकालना है, एक्स आपको एट दिया है, one by eight plus one by six, इसको सॉल्व करना है एलसीएम एलसीएम लेके, तो ये आ जाएगा one by Y seven by twenty four, तो वाई आ जाएगा उल्टा करके ट्वेंटी फोर बाई सेवन। तो ऐसे करके आप शॉर्ट ट्रिक से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ये कब लगनी है, जब एक लाइन पे तीन लाइन क्या होंगी परपेंडिकुलर, तो बीच वाले का रेसिप्रोकल बराबर होगा साइड्स के रेसिप्रोकल के सम के। तो यहाँ से भी वही आंसर आया था, उससे भी वही आएगा, ठीक है। तो ये लेंदी मेथड था, वो शॉर्ट ट्रिक है। अच्छा, बीच के क्वेश्चन आपके छूट गए थे, वो भी आप देख लीजिए। तो हमने ये वाला किया था ना, मीडियन दिया था तो एक्स निकाला था। अब देखिए इसका चॉइस वाला क्वेश्चन भी है, find the mean of the first seven prime number. तो सबसे पहले तो आपको फर्स्ट सेवन प्राइम नंबर पता होने चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं वन से, वन प्राइम भी नहीं होता और कंपोजिट भी नहीं होता, ठीक है। वन जस्ट ऑड नंबर कह सकते हो, बट वन ना तो प्राइम है और ना ही कंपोजिट है, ठीक है। ऑड नंबर हो सकता है बट।
तो यानी कि टू से स्टार्ट होंगे prime number, two only even prime number है। अगर जस्ट कोई इवन प्राइम नंबर बोलें तो वो टू है, बाकी इवन नंबर जो होते हैं कंपोजिट होते हैं। सिर्फ smallest even number, smallest prime number जो कि इवन हो वो टू होता है। इसके बाद जितने भी इवन नंबर आएंगे वो सारे कंपोजिट होंगे, सिर्फ टू ही एक अकेला इवन प्राइम नंबर होता है, ठीक है। इवन भी होता है प्राइम भी होता है, अदरवाइज सारे इवन नंबर कंपोजिट होते हैं, याद रखना। उसके बाद थ्री, देखिए किसी टेबल में नहीं आता ना प्राइम नंबर का मतलब अपने अलावा किसी टेबल में ना आए। फाइव भी अपने अलावा किसी टेबल में नहीं आता, सेवन भी नहीं आता, बाकी जितने भी इवन आ रहे हैं ना बीच में फोर सिक्स, ये कंपोजिट है, याद रखना। सिर्फ टू को छोड़ के टू ही एक इवन नंबर है जो प्राइम है, बाकी जितने इवन नंबर आएंगे फोर सिक्स एट टेन वो तो आपको लेने ही नहीं है, वो कंपोजिट होते हैं। तो थ्री फाइव सेवन भी अपने टेबल में आता है, एट तो कंपोजिट हो गया। नाइन देखिए है तो ऑड, बट नाइन और टेबल्स में भी आता है, थ्री के टेबल में आता है तो प्राइम नहीं होगा। इलेवन अपने टेबल में आता है, ट्वेल्व हटा दो वो तो इवन है। थर्टीन भी अपने टेबल में आता है, फोर्टीन इवन है उसे हटा दो कंपोजिट हो गया। फिफ्टीन, फिफ्टीन देखिए फाइव और थ्री के टेबल में आता है तो वो भी नहीं लेना। सिक्सटीन कंपोजिट हो गया। सेवनटीन, तो ये याद रखना फर्स्ट सेवन लेने थे आपको, one two three four five six seven. अगर इसके बाद भी लेने होते तो नाइनटीन होता, फिर उसके बाद लेते तो ट्वेंटी थ्री होता, उसके बाद लेते तो ट्वेंटी फाइव नहीं लेंगे, ट्वेंटी सेवन नहीं लेंगे, ट्वेंटी नाइन। तो देखिए अगर दस बोल देते तो ये तीन एक्स्ट्रा और ले लेते आप, ठीक है। तो याद रखना, तो ये फर्स्ट टेन प्राइम नंबर्स है, बट आपको फर्स्ट सेवन लेने थे, ये है। तो मीन निकालना था, तो मीन क्या होता है, सिंपल है, सम करो इन सब का और नंबर से डिवाइड करो। तो नंबर कितने थे सेवन, और उनका सम कर देना। तो कैसे करेंगे, पहले देखिए ये दस हो गया, ये तीस हो गया और ये अट्ठारह हो गया। ऐसे पेयर से बना लेना ताकि इजीली सॉल्व हो जाए। Fifty eight by seven answer आएगा eight point two eight. Next, next question है आपको थ्री सेवन फाइव जीरो को प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में लिखना है, यानी कि प्राइम फैक्टर तो सबको करने आते हैं। थ्री सेवन फाइव जीरो, देखिए स्टार्टिंग हमेशा two three five seven prime number से करनी है, याद रखना। सेवन के बाद इलेवन, इलेवन के बाद थर्टीन, पहले टू पे चेक करना, फिर थ्री पे चेक करना, फिर फाइव पे, फिर सेवन पे, किसी ना किसी पे ही चला जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, है ना। तो इन्हीं से करनी है, फोर सिक्स से नहीं करोगे आप, इन्हीं प्राइम नंबर से स्टार्टिंग करनी होती है। तो अगर दिख रहा है आपको ये फाइव में जा सकता है तो आप फाइव से कर सकते हो स्टार्ट इसको, बट टू से स्टार्ट करना, ये इवन है तो टू से स्टार्ट करना। अब ये सबको आता होगा कि ये इसमें कब आता है, फिर ये फाइव है तो फाइव पे चला जाएगा, फिर फाइव है तो फिर फाइव पे चला जाएगा, ऐसे करके आपको प्राइम फैक्टर कर लेना, फिर यहाँ लिख देना। तो ये तो सबको आता ही होगा, सिक्स सेवन से, सिक्स सेवन क्लास से सिखाते हैं ना इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ट्रिग्नोमेट्री में से है। Question number twenty six, find the value of theta if sine theta minus cos theta equal to zero. तो ऐसा क्वेश्चन मैंने बहुत बार कराया हुआ आपको। Sine theta minus cos theta अगर ज़ीरो है तो थीटा निकालना है। वैसे तो इसका एक शॉर्ट तरीका भी है कि sine theta minus cos theta zero है तो साइन थीटा कॉस थीटा को उधर भेज दीजिए तो प्लस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ आके प्लस हो जाएगा, ज़ीरो तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। अब आप सोचिए साइन थीटा कॉस थीटा का किस वैल्यू पे इक्वल होते हैं। अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल आता है तो आप बता सकते हैं साइन थीटा कॉस थीटा के इक्वल कौन से एंगल पे होता है, फोर्टी फाइव डिग्री पे होता है ना, जहाँ एक अकेला यही एंगल है जिसपे ये दोनों रेशो इक्वल होते हैं। तो यहाँ से मैं बोलूँगी अगर sine theta cos theta equal तो थीटा कितना होना चाहिए, फोर्टी फाइव। तो ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल से आप याद कर लेना कि साइन थीटा कॉस थीटा के कब इक्वल होता है, तो इनकी वैल्यू। अदरवाइज एक और तरीका है, जब भी आपको साइन और कॉस दिया हो ना प्लस या माइनस में, तो आप क्या करेंगे इसको ना टेन बनाने की कोशिश करना साइन को, तो कॉस से आपको ना इसको डिवाइड करना है, तो इस पूरे को डिवाइड करना पड़ेगा, तो इधर भी करना पड़ेगा, है ना, दोनों साइड डिवाइड करेंगे, ज़ीरो से डिवाइड करेंगे तो वो तो ज़ीरो ही हो जाएगा। साइन बाई कॉस टेन हो जाएगा, कॉस से कॉस कट जाएगा, क्योंकि दोनों को कॉस से डिवाइड किया तो ये तो कट गया, ये टेन बन जाएगा। अब टेन थीटा कितना आ जाएगा, ये माइनस वन यहाँ प्लस वन हो जाएगा। अब टेन थीटा वन है तो यहाँ टेन है ना, तो इसे भी टेन में चेंज कीजिए। वन कब होता है टेन की किस वैल्यू पे, टेन फोर्टी फाइव, तो वन के प्लेस में आप टेन फोर्टी फाइव रखोगे। थीटा को वन मत करना, गलत हो जाएगा। ये टेन है ना टेन थीटा, तो इसे भी आप टेन थीटा में कन्वर्ट कीजिए। अब ये थीटा इस थीटा के इक्वल हो जाएगा, तो थीटा यहाँ पे थी टेन के साथ टेन से टेन हटा दूँ तो थीटा कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव। तो ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते थे, बट ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है ना, थ्री टू या थ्री मार्क्स का है, तो आपको प्रॉपर करके दिखाना पड़ेगा। इसके बाद देखिए if k plus one this find करना है के, तो देखिए इसके लिए पहले आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज आपको पता होनी चाहिए। तो देखिए ये फॉर्मूला बन रहा है a plus b a minus b, तो क्या होता है a plus b a minus b का फॉर्मूला, ए स्क्वायर वन का square one minus b square, b क्या था साइन, साइन पे स्क्वायर लग जाएगा। अब वन माइनस साइन स्क्वायर एक आइडेंटिटी होती है कॉस स्क्वायर ए की, याद करना इस आइडेंटिटी को, ठीक है। अब ये सेक स्क्वायर आपको पता है कॉस का रेसिप्रोकल होता है, तो सेक की जगह आप वन बाई कॉस स्क्वायर लिख सकते हैं। ये कॉस स्क्वायर ऑलरेडी है, इसे ये कट गया तो ये वन आ जाएगा। के प्लस वन अगर वन है तो के की वैल्यू वन यहाँ की माइनस हो जाएगा तो ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फाइंड करना है पी अगर ये दो इक्वेशंस है इसके नो सोल्यूशन है। तो जब भी लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स में आती है तो दो इक्वेशंस दी होती है ना आपको, तो आप पहले तो क्या करेंगे इनको इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे।
ये फर्स्ट इक्वेशन दी हुई है आपको, ठीक है, और ये सेकंड दी है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म तो वैसे तो ये होती है plus c one equal to zero plus c two equal to zero, ठीक है। सी वन सी टू इधर ही होता है इस साइड, ठीक है। या फिर आपको ध्यान रखना है या तो दोनों इक्वल के इस साइड हों या फिर दोनों इक्वल के इस तरफ हो, ठीक है, तो भी चल जाएगा। बट एक इधर हो और एक बाहर हो इक्वल के, तो तब आपका गलत हो जाएगा क्वेश्चन। तो आपको क्या करना है, या तो सी वन सी टू को अंदर ही लाना है, अगर ये प्लस है तो यहाँ के माइनस हो जाएगा ना, माइनस थ्री बन जाएगा, ये भी माइनस सिक्स बन जाएगा। अगर ये माइनस थ्री होता तो यहाँ के प्लस थ्री हो जाएगा, और अगर ये प्लस सिक्स है तो यहाँ के माइनस सिक्स हो जाएगा। यानी कि आपको या तो इन दोनों को इधर लाना है या फिर इन दोनों को इक्वल के इस तरफ रखना है, ठीक है, ये याद रखेंगे आप। अब अगर आप कंपेयर करें इसको, आ, ये फर्स्ट इक्वेशन है ना, linear equation in one variable, और ये, ये है सेकंड वाली, ठीक है। यहाँ सेकंड वाले में a two b two c two आ जाएगा, ए टू के साथ एक्स, बी टू के साथ वाई, सी टू, ऐसे इसमें ये हुआ। अब देखिए कंपेयर कीजिए, ए वन फाइव है, बी वन के है, सी वन आपका अगर ये यहाँ आ जाता है तो माइनस थ्री हो जाएगा, है, सी टू भी अगर ये सिक्स यहाँ आ जाता है तो माइनस सिक्स हो जाएगा। अदरवाइज आप यहीं रखिए इसको, दोनों को सेम साइड रखना है, ठीक है, या तो इक्वल के इस तरफ या तो इस तरफ। तो यहाँ पे अगर मैंने यहाँ रखा तो इनको मैं प्लस ही ले सकती हूँ, ठीक है। अब मैंने ये वैल्यू रख दी a one by a two, a one क्या है आपका फाइव और ये फीट ए टू क्या है fifteen, five by fifteen, k by twenty one and three by six, ठीक है। तो ये याद रखेंगे आप कि ये दोनों या तो इसी साइड रखना या दोनों अंदर ले जाना। अगर अंदर ले जाएंगे तो माइनस थ्री और माइनस सिक्स, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, बाहर है थ्री बाई सिक्स तो ऐसे ये भी थ्री बाई सिक्स ही आ रहा है, अंदर जाता तो भी थ्री बाई सिक्स ही आता, क्योंकि दोनों माइनस कैंसिल हो जाते है ना। अब देखिए आपको कंडीशन क्या दी है इसमें, कंडीशन आपको दी थी नो सोल्यूशन की क्वेश्चन में, है ना, नो सोल्यूशन की कंडीशन दी थी आपको। तो नो सोल्यूशन की कंडीशन कहती है, यानी पैरेलल लाइंस की नो सोल्यूशन कह दे या पैरेलल लाइन बोल दे, सेम ही होता है। पैरेलल लाइन होगी तो नो सोल्यूशन होगा। तो कंडीशन क्या होती है, a one by a two equal तो होता है b one by b two के, but c one c by c two के not equal होता है। तो यहाँ पे जब हमने वैल्यू रखी तो इसके इक्वल आ रहा है ना, तो यहाँ पे इक्वल वाला के इक्वल की हेल्प से के को सॉल्व कर लीजिए, तो के आया सेवन, और यहाँ से भी आप के को सॉल्व कर लीजिए, k by twenty one not equal to three by six, half हो जाएगा कैंसिल करके, तो के की वैल्यू सॉल्व करके आएगी ट्वेंटी वन बाई टू, यानी कि के इतने के इक्वल नहीं होना चाहिए।
ठीक है, तो यहाँ तो दोनों वैल्यू अलग अलग आ रही है तो आंसर यही है। बट बाई चांस अगर इसमें होता हमारा यहाँ के की दो वैल्यू आती, के सेवन भी आता और माइनस सेवन भी आता, और यहाँ पे मान लीजिए के आता not equal to minus seven, by chance अगर ऐसा होता, ठीक है, तो हमारा k not equal to minus seven है ना, तो यहाँ से ये माइनस सेवन हट जाता, समझ आ गया, तब ये आंसर सेवन। तो ये दो इक्वेशन का मतलब ये होता है कि अगर इसके दो आंसर आ गए बाई चांस और एक आंसर इससे मैच कर गया तो वो आंसर हट जाएगा, बट यहाँ पे तो दोनों डिफरेंट आंसर आए तो यानी ये आंसर होगा आपका। ठीक है, नेक्स्ट भी क्वेश्चन ऐसा ही है, चॉइस में है, तो के आपको फाइंड करना है, बट आपकी यार कंडीशन चेंज कर दी, यूनिक सोल्यूशन। तो ये इक्वेशन भी पहले आप, अ, प्रॉपर इस फॉर्म में ले आएंगे, जैसे मैंने आपको इसमें बताया था, इस फॉर्म में स्टैंडर्ड फॉर्म में ले आना। ठीक है, अब यहाँ से यूनिक सॉल्यूशन की कंडीशन क्या होती है, a one by a two not equal to b one by b two. तो a one by a two क्या है, थ्री बाई एक्स के यहाँ साथ यहाँ कुछ नहीं है तो वन है ना, three by one two by, देखिए यहाँ वाई के साथ क्या है माइनस के, तो माइनस के, एक्स वाई मत लेना इस रेशो में, सिर्फ इनके आगे के कोफिशिएंट लेने, एक्स के आगे कुछ नहीं तो वन, अगर माइनस एक्स होता तो माइनस वन है ना, ऐसी टू बाई माइनस के। अब ये not equal की कंडीशन है, यूनिक सोल्यूशन मतलब इंटरसेक्टिंग लाइंस होती है, ठीक है, इंटरसेक्टिंग लाइन बोले या यूनिक सोल्यूशन बोले, उसका मतलब ये कंडीशन लगानी है आपको। तो अब आप यहाँ से के की वैल्यू निकालेंगे तो सही क्रॉस मल्टीप्लाई करके, बट वो इक्वल नहीं आएगी, वो not equal आएगी, k not equal to minus two by three, यानी कि क-, जब के की वैल्यू ये नहीं होगी तभी ये वाली कंडीशन बनेगी यूनिक सोल्यूशन की। ठीक है, तो यानी कि के सब कुछ हो सकता है, बस ये वैल्यू नहीं हो सकता। ठीक है, के एनी रियल बट ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो इसका मैंने ट्वेंटी सेवन आपको बता दिया, ट्वेंटी एट तो मैंने पहले ही करा दिया था ये वाला क्वेश्चन। ठीक है, तो इसमें आप शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हैं ये वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये आप पार्ट सी है इसका, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अभी फ़िलहाल इतना रिवाइज कीजिए, पार्ट सी इसके बाद वाली पार्ट में आएगा, तो उसमें हम ये सारे क्वेश्चंस करेंगे। तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।